बड़सर के कांग्रेस विधायक एवं कांग्रेस प्रदेश उपाध्यक्ष इंद्रदत्त लखनपाल ने कोविड बीमारी के दौरान सरकार की व्यवस्थाओं पर सवाल उठाए हैं। लखनपाल ने कहा कि जब सरकार को पता था कि देश में महामारी फैली हुई है तो आज मरीजों को इलाज के लिए दर दर भटकना क्यों पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि धरातल पर आम जनता के सामने परेशानियों के अलावा कुछ नहीं है। कोविड मरीजों को प्रदेश में ही स्वास्थ्य सुविधाएँ देने में सरकार विफल रही है। HAMIRPUR जिला में ही वेंटिलेटरों का प्रयोग नहीं हो पा रहा है, जिससे स्वास्थ्य सुविधाओं पर प्रश्न चिन्ह बना हुआ है। लखनपाल ने आरोप लगाते हुए कहा कि आत्मनिर्भर भारत होने पर भी जर्मन से ऑक्सीजन मंगवाई जा रही है। उन्होंने कहा कि भाजपा के नेता विकास की बड़ी बड़ी बातें करते नहीं थकते हैं, लेकिन हकीकत में ऐसा कुछ नहीं हुआ है।
लेकिन जहाँ तक सरकार की व्यवस्था पर सवाल उठता है तो सरकार को पहले से जब मालूम था कि पूरे देश में और प्रदेश में इस प्रकार की महामारी फैली हुई है, बड़ी-बड़ी बातें की गई कि हमने इतने कोविड सेंटर बना दिए, हमारे पास इतने वेंटिलेटर इकट्ठा हो गए, केंद्र सरकार ने, यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने इतने वेंटिलेटर दे दिए, इतना पैसा दे दिया कोविड की लड़ाई लड़ने के लिए। लेकिन धरातल पर यदि देखा जाए तो आज वो आम जनता के सामने है। आज कोरोना से ग्रसित जो मरीज हैं, जो परिवार हैं, उनको बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हमारे छोटे से प्रदेश में जो एक स्वास्थ्य को लेकर जो एक काम किया जाना था, उसमें सरकार विफल रही है। चाहे वो वेंटिलेशन की बात हो, हमारे जिला HAMIRPUR में ही लगभग 35 से 40 वेंटिलेटर HAMIRPUR कॉलेज में पड़े हैं, लेकिन क्या उन वेंटिलेटर्स का उपयोग हो पा रहा है? क्या उन वेंटिलेटर्स को चलाने के लिए सही मायने में स्टाफ है? क्या HAMIRPUR कॉलेज में डॉक्टर्स के साथ पैरामेडिकल स्टाफ भरपूर है कि नहीं है? ये सरकार को देखने की जरूरत है। और जर्म-, जर्मन जैसे देशों से आत्म, आत्मनिर्भर भारत में यदि ऑक्सीजन मंगवाई जा रही है तो हमारे लिए बहुत शर्मनाक है। बहुत बड़ी-बड़ी बातें सत्ता में बैठे लोग करते हैं कि हमने ये कर दिया, वो कर दिया, हमने इस लड़ाई में बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर दिया। लेकिन आज बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है, जब दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल जी, उन्हें भी, उन्होंने भी अपने हाथ खड़े कर दिए। उन्होंने, उनकी अपील मैं सुन रहा था कि आज उनके पास जो दिल्ली में ऑक्सीजन की जो कमी है, और वो कमी पूरी नहीं हो पा रही है, जिसके चलते जो है मरीज भारी संख्या में वहाँ मृत्यु के ग्रास में जा रहे हैं। तो आज सोचने पे विवश होना पड़ रहा है कि सरकार के बड़े बड़े दावे खोखले साबित हुए हैं और जिस प्रकार से देश में एक व्यवस्था बनाई जानी चाहिए थी, अस्पतालों का सुदृढ़ीकरण किया जाना चाहिए था, अस्पतालों में डॉक्टरों के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया जाना चाहिए था, वो आज धरातल पर नजर नहीं आ रहा है। आज देश में ऑक्सीजन की कमी के कारण हमारे जो मरीज हैं, नौजवान साथी इस कोरोना काल में ज्यादा इसकी चपेट में आ रहे हैं और कोरोना की वैक्सीन की कमी के कारण जो हमारे मरीजों की मृत्यु हो रही है, उसके बारे में गंभीरता से सोचने की जरूरत आज से छह महीने पहले थी, लेकिन उस तरफ ध्यान नहीं दिया गया। ध्यान दिया गया तो सिर्फ चुनावों की तरफ, बड़ी बड़ी रैलियों की तरफ, जिससे आज देश को नुकसान उठाना पड़ रहा है। आज देश की सरकार जिस प्रकार से विफल हुई है, उन्हें इसकी इसे स्वीकार करना चाहिए और जनता को जिस प्रकार से मौत के ग्रास में भेजा है, उसके लिए देश से माफी मांगनी चाहिए।
उन्होंने कहा कि कोविड महामारी में लोगों को सरकार का सहयोग करना चाहिए। उन्होंने लोगों से बीमारी से बचाव के लिए आह्वान किया है।
जिस प्रकार से सरकार को बंदिशें लगाने की जरूरत पड़ रही है, मेरा सभी बड़सर निवासियों से निवेदन है कि कृपया करके वो मास्क का उपयोग करें, हाथों को बार बार साबुन से धोएँ, प्रॉपर तरीके से सैनिटाइज करें। और ये कोई इसलिए नहीं कहा जा रहा है बार बार कि इससे कोई हमें हानि होगी या जनता को हानि होगी। ये आज सभी की जिम्मेवारी बनती है, चाहे वो नेता हो, चाहे वो आम जनता हो, चाहे वो कोई भी कार्यक्रम हो। आज जिस प्रकार से धार्मिक कार्यक्रमों में, अन्य कार्यक्रमों में जो बंदिशें लगी हैं, उनको अपनाना हम सभी का कर्तव्य है, ताकि हम समाज को बचा सकें, अपने आसपास के वातावरण को शुद्ध कर सकें।